नमस्तुभ्यम दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, 16 सितंबर दिन शुक्रवार को पितृपक्ष माह की छठी तिथि है। षष्ठी तिथि पर और शुक्रवार के दिन यदि आप अपने पितरों का आशीर्वाद प्राप्त करना चाहते हैं और भगवान शिव की कृपा चाहते हैं, अपने कष्टों को दूर करना चाहते हैं, अपनी मनोकामना को पूर्ण करना चाहते हैं, तो एक उपाय आप अवश्य ही करिएगा। बहुत ही सरल सा उपाय है और छोटा सा उपाय है। क्या करना है इस उपाय के लिए आपको? इस उपाय के लिए आपको इक्यावन बेलपत्र चाहिए हैं। जी हाँ, इक्यावन बेलपत्र चाहिए हैं। और यदि इक्यावन बेलपत्र आपको नहीं मिल पाती है तो आप चिंता ना करें, एक बेलपत्र, पांच बेलपत्र या सात बेलपत्र, जितनी भी आपको मिल पाए आप उतने बेलपत्र से भी कर सकते हैं। और यदि एक भी ना मिल पाए तो आप शिव मंदिर पर शिवलिंग में जो बेलपत्र अर्पित हो उस बेलपत्र को लेकर भी एक बार शुद्ध जल से धो लें और इस उपाय को कर सकते हैं। क्या करना है आपको, बेलपत्र की जो बीच वाली पत्ती आती है उस पर आपको चंदन से ओम लिखना है। जी हाँ, चंदन से आपको ओम लिखना है। फिर इन पत्तियों को, जो बेलपत्र है वह एक एक करके शिवलिंग पर अर्पित करना है और Shree shivay namastubhayam मंत्र का सच्चे मन से उच्चारण करना है। बाबा भोलेनाथ पर एक लोटा जल अर्पित करना है। धार बनाते हुए पूर्ण शिवलिंग पर आप अर्पित करें, शिवजी के हर एक भाग पर अर्पित करें, क्योंकि शिवलिंग में पूरे शिव का परिवार होता है, शिवजी का पूरा परिवार स्थापित होता है उस शिवलिंग में। तो पूर्ण शिवलिंग का आप अभिषेक करें सच्चे मन से और पूर्ण विश्वास के साथ। यदि इस उपाय को करते हैं तो भगवान शिव की कृपा आपको अवश्य ही प्राप्त होगी। साथ ही माता पार्वती प्रसन्न होंगी और माँ लक्ष्मी स्वरूप आपके घर में स्थायी रूप से निवास करेंगी। Shree shivay namastubhayam. दर्शकों, वीडियो पसंद आया तो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। हर हर महादेव।